दोस्तों, अगर आप भी एक rabbit लवर हैं और आपने खरगोश पाला हुआ है तो आप कभी ना कभी ये जरूर चाहते होंगे कि आपका खरगोश हमेशा हर जगह सुसु potty ना करे, पूरा घर गंदा ना करे, या आप उसे सुसु पोट्टी ट्रेन करना चाहते होंगे तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सब कुछ कम्प्लीटली जानेंगे और देखेंगे कि खरगोश को पोट्टी ट्रेन कैसे करें। तो गाइस, जरा भी स्किप किए बिना बने रहिए इस वीडियो में आप हमारे साथ एंड तक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं R K pet rabbit and animals. दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज, आपको यहाँ हमेशा rabbit से रिलेटेड कुछ ना कुछ देखने और सीखने को मिलेगा। तो चलिए गाइज, बिना देर किए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, rabbit को ट्रेन करने का सबसे पहला तरीका है कि अगर आप अपने खरगोश को घर में पहली बार एडाप्ट करके लाए हैं तो उसे ऐसी जगह रखें जहां उसके सुसु potty करने पर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि गाइज खरगोश की सूंघने की क्षमता बहुत तेज होती है और गाइज खरगोश नेचुरली जहां एक बार सुसु potty कर लेता है वहीं दोबारा भी करने की कोशिश करता है और उस जगह को सूंघता रहता है। और गाइज दूसरा तरीका है कि आप अपने खरगोश को जहाँ भी रखें खुले में तो वहाँ दो दीवार का कोना हो, आपस में मिलता हो, वहाँ रखें जिससे खरगोश वहीं सुसु potty करे। क्योंकि गाइस खरगोश की एक बहुत ही ज़बरदस्त हैबिट होती है, वो अपने पेशाब एक दूसरे के ऊपर फेंकते हैं और अगर rabbit अकेला है तो वो दीवार पर भी अपना सुसु फेंकता है। गाइस जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि हमने अपने खरगोश को रखा हुआ है दो दीवार के कोने पर और गाइस आपको दीवार पर खरगोश का फेंका हुआ सुसु भी नजर आ रहा है। और गाइस तीसरा तरीका है कि आप अपने खरगोश को घर में फर्श पर या कहीं भी खुले में रखते हैं तो अगर आपका rabbit कहीं भी सुसु potty कर देता है तो आप उसे तुरंत टिश्यू पेपर वगैरह से साफ करके उसको कोने में रख दें। खरगोश को उसे कभी भी सूंघने का मौका ना दें, जिससे वो जब भी उस कोने में जाएगा और अपना सुसु potty सूंघेगा तो वो दोबारा से वहीं उसी टिश्यू पेपर पर या उसके आसपास ही दीवार पर सुसु करेगा। और गाइस तीसरा तरीका है कि अगर आपके पास कहीं बाहर खुले में दीवार के कोने में मिट्टी है तो आप अपने खरगोश को वहीं बार बार रखें जब तक कि वो सुसु potty ना कर ले। जैसा कि गाइस आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जब आपका खरगोश ऐसे ही मिट्टी के पास आएगा तो वो बार बार मिट्टी को खोदेगा और हंड्रेड परसेंट वो वहीं जब भी खोदेगा सुसु potty भी करेगा। और गाइस जब वो मिट्टी खोद रहा हो तो आप उसको पीछे से पकड़ने के लिए अचानक उसके पास ना जाए, नहीं तो वो आपके ऊपर भी यूरिन थ्रो कर देगा, यानी अपना पेशाब आपके ऊपर फेंक देगा। और गाइस जब वो सुसु potty कर लेगा तब आप उसको हटाकर वापस पिंजरे में रख दें और उसको जब तक कि पूरी तरह से उस जगह का आभास यानी ज्ञान ना हो जाए, आप कम से कम एक हफ्ते तक अपने घर के अंदर इधर उधर कहीं भी ना छोड़ें। आप जब भी पिंजरे से उसे निकालें आप उसे दीवार के कोने में ही खोलें, जैसा कि गाइज आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। गाइज ऐसा कर करके एक हफ्ते के बाद आपका खरगोश खुद ब खुद वहां जाएगा, खुदाई करेगा और साथ में सुसु potty भी करेगा। और गाइज अगर आप फर्श वगैरह पर रखते हैं तब आप घर में कहीं कोने में, वैसे अगर आप बाथरूम में उसके सुसु potty करने की व्यवस्था करते हैं तो आपको साफ सफाई करने में काफ़ी बेटर रहेगा। गाइज आप बाथरूम के कोने में थोड़ा है यानी सूखी घास और उसमें जो सुसु potty किया हुआ है आप उसे साफ करके उसे सूखी घास के साथ एक कोने में रख दें, जिससे जब आपका पेट rabbit उस जगह पर जाएगा उसे महसूस करेगा और सूंघेगा तो दोबारा से वहीं सुसु potty करेगा। और गाइज आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपका पेट rabbit आपके घर में कहीं भी इधर उधर सुसु potty कर देता है तो आप वहां तुरंत अच्छे तरीके से साफ सफाई कर दें और अपने खरगोश को उस जगह से सुसु potty की स्मेल सूंघने का जरा भी मौका ना दें, ताकि जब भी आपका खरगोश उस जगह पर जाए और सूंघे भी तो उसे वहाँ अपने सुसु potty की स्मेल जरा भी ना आए। इससे वो उस कोने में ही भाग कर जाएगा जहाँ आपने सुसु potty, सूखी घास वगैरह रखा हुआ है। और गाइस ऐसा आपको कंटिन्यू एक हफ्ते तक करना होगा बिना लापरवाही के। और गाइस अगर आपके पास एक से ज़्यादा खरगोश हैं तो वो बहुत ही जल्दी और आसानी से सीख जाएंगे, क्योंकि गाइस खरगोश हमेशा एक दूसरे का सुसु potty सूंघते रहते हैं, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। और गाइस जहां एक खरगोश सुसु potty करता है वहीं सारे के सारे खरगोश जाते हैं, सूंघते हैं और सुसु potty करते हैं। गाइस इस तरह से आप अपने खरगोश को पोट्टी ट्रेन कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपना काफ़ी कीमती टाइम भी गंवाना होगा। गाइस आपको कंटिन्यू एक हफ्ते से डेढ़ हफ्ते या दो हफ्ते तक काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। और गाइस अगर आपका खरगोश छोटा बच्चा है, जैसे दो महीने का, तीन महीने का, तब आप उसको आसानी से ट्रेन कर सकते हैं। उसके लिए आपको उसे पिंजरे के अंदर से ही निकलते वक्त कोने में ठीक उसके सामने आपको सूखी घास, उसका सुसु या potty रखना है, जिससे वो बाहर निकल कर सीधा उसके पास ही जाएगा। क्योंकि गाइस खरगोश को हमेशा हर चीज़ सूंघने और उस चीज़ को अपने माइंड में सेट करने की आदत होती है। गाइस खरगोश एक बहुत ही तेज दिमाग वाला जानवर होता है। गाइस अगर आप अपने अकॉर्डिंग खरगोश को जहाँ रखते हैं, जैसे भी रखते हैं, आपको वहाँ की सिचुएशन के बारे में अच्छे तरीके से पता ही होगा। अपने हिसाब से प्रयास करके अपने rabbit को ट्रेन कर सकते हैं। गाइस खरगोश को litter ट्रेन करना भी एक कला है, जिसे सब आसानी से नहीं कर सकते हैं। खरगोश को ट्रेन करने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो गाइस ये थी कुछ बेसिक सी चीज़ें जिसे फॉलो करके आप अपने खरगोश को पोट्टी ट्रेन कर सकते हैं। और गाइस जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि खरगोश हमेशा अपनी सुसु potty सूंघते रहते हैं। और गाइस rabbit से रिलेटेड किसी भी अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमें वहां भी पर्सनली कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने की और आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो गाइज I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। आपके यार दोस्तों के पास भी rabbit है तो उन्हें भी शेयर कीजिए, जिससे ये जानकारी उनको भी मिल सके। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप अपने पेट rabbit के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने अकॉर्डिंग अपने पेट rabbit को ट्रेन करने की कोशिश करते रहिए। अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए, हमारे चैनल से जुड़े रहिए। हम आपके लिए ऐसे ही जेन्युइन, नॉलेजेबल और हेल्पफुल कंटेंट लेकर आते रहेंगे। जय हिंद।